नमस्कार, hamari rai में आपका स्वागत है। इंडिया मीन्स बिजनेस, इस नए लुभावने नारे के साथ हाथ जोड़े प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का एक बड़ा सा पोस्टर स्विट्जरलैंड के एक शहर दावोस, जो आजकल काफ़ी चर्चा में है, उस शहर की एक इमारत पर चस्पा चस्पा है। कहा जाता है कि सुंदरता देखने वाले की नज़र होती है। यह बात इस पोस्टर के संदर्भ में भी कही जा सकती है कि लोग इसे देखकर, प्रधानमंत्री की मुख मुद्रा देखकर ये तय करें कि इस नारे को देने के पीछे उनकी मंशा क्या है। जब 90 के दशक में आर्थिक उदारीकरण ने भारत में दस्तक दी थी तो भारत यानी इंडिया को किसी व्यावसायिक प्रतिष्ठान की तरह तब के नेताओं ने दुनिया के सामने पेश किया था। देश को राजनीति की अर्थ, जगह अर्थनीति से चलाने की तरकीब ने जोर पकड़ा और यह समझाया गया कि किसी कंपनी के सीईओ की तरह देश के प्रधानमंत्रियों को काम करना चाहिए। बस तभी से भारत विश्व के आर्थिक मंचों पर शिरकत करने में अपना गौरव समझने लगा। इस गौरव को नई ऊंचाइयों पर ले जाते हुए हमारे प्रधान सेवक या कहें कि सीईओ मोदी जी ने स्विट्जरलैंड के दावोस शहर में वो पहुंचे और यहां वे वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की 48वीं बैठक में अन्य वैश्विक नेताओं और लगभग 2000 कंपनियों के सीईओज के साथ बातचीत वो करेंगे। उन्हें देश की नई आर्थिक संभावनाओं के बारे में बताएंगे, विदेशी कंपनियों को भारत में निवेश का न्योता देंगे, दुनिया को बताएंगे कि उनकी सरकार ने काले धन को रोकने के लिए नोटबंदी का क्रांतिकारी कदम क्यों उठाया, जीएसटी लागू कर व्यापार को आसान करने की कोशिश क्यों की। लेकिन जो बातें वे बिल्कुल नहीं बताएंगे उनके बारे में लगभग सभी लोग इस देश के, मतलब भारत के सभी लोग जानते हैं कि नोटबंदी के बाद यहाँ के लोगों को कितनी तकलीफ हुई। जीएसटी का फैसला इस तरह लिया गया कि उसे बार-बार सुधारना पड़ रहा है। मोदी जी ये भी नहीं बतलाएंगे कि उनके कार्यकाल में 2015-16 में भारत की जीडीपी 7.9% थी, फिर 2016-17 में घटकर 7.1% हुई और इस वित्तीय वर्ष में 6.52% होने का अनुमान लगाया जा रहा है। देश को आर्थिक मोर्चे पर सरकारी नीतियों के कारण कहां-कहां हानि हुई, अगर यह सच दुनिया के सामने आए तो विदेशी व्यापारी यहां क्यों आएंगे। यूं भी दावोस में बर्फबारी के कारण सुहावना मौसम और नज़ारा है, तो बातें भी अच्छी-अच्छी प्यारी-प्यारी होनी चाहिए। तो एक अच्छी बात इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड की रिपोर्ट में सामने आई है कि 2018 में 7.4% की विकास दर से भारत सबसे तेजी से बढ़ती हुई अर्थव्यवस्था होगी। इधर प्राइस वाटर हाउस कूपर्स यानी पीडब्ल्यूसी की के सर्वे में ये बात सामने आई है कि निवेशकों के लिए भारत दुनिया की पांचवीं सबसे आकर्षक जगह है। पीडब्ल्यूसी का मानना है कि सरकार ने बुनियादी ढांचा, मैन्युफैक्चरिंग और कौशल निर्माण के क्षेत्रों से जुड़ी चिंताओं को समाधान किया है।
अब ये चिंताएँ कौन सी हैं, कौन सी थीं और उनका कैसा समाधान निकला, इस बारे में आम जनता को क्या बताना। बड़े लोगों के बीच वैसे भी छोटे दखल नहीं देते। खैर, एक अच्छी खबर ये भी है कि वित्त इस इस वित्त वर्ष की पहली छमाही में प्रत्यक्ष विदेशी निवेश में 17 प्रतिशत की बढ़ोतरी हुई है। 2016-17 में पहली बार एफडीआई 60 बिलियन डॉलर यानी कि करीब 4000 अरब रुपए से ज़्यादा रहा। रिजर्व बैंक की भी एक रिपोर्ट सामने आई है कि भारत में एफडीआई का सबसे बड़ा स्रोत देश जो है वो मॉरिशस है, यानी यहाँ से सबसे ज़्यादा निवेश इस देश में मतलब भारत में हो रहा है। वैसे ये बात थोड़ी चौंकाती भी है क्योंकि मॉरिशस को टैक्स हेवन भी माना जाता है, जहाँ से हवाला के जरिए भारत के काले धन को सफ़ेद करने में आसानी होती रही है। बहरहाल, जब इतने अरबों रुपए विदेश से भारत में आ रहे हैं तो फिर भी युवाओं को रोजगार क्यों नहीं मिल रहा है, महँगाई क्यों बढ़ रही है, इतने रुपए आखिर किसके पास जा रहे हैं? इन सवालों का जवाब भी दावोस की बैठक के पहले सामने आया है। जी हाँ, इंटरनेशनल राइट्स ग्रुप ऑक्सफैम के सर्वे में एक खुलासा हुआ है कि पिछले साल भारत में जितनी संपत्ति का निर्माण हुआ उसका तिहत्तर प्रतिशत हिस्सा देश के एक प्रतिशत अमीर लोगों के पास गया। पिछले साल के सर्वे में भारत की सबसे धनी एक प्रतिशत आबादी के पास देश की कुल अंठावन प्रतिशत संपत्ति होने की बात कही गई थी, लेकिन इस साल इस एक प्रतिशत आबादी की संपत्ति बीस दशमलव नौ प्रतिशत, लगभग इक्कीस प्रतिशत बढ़ी है। रिवार्ड वर्क नॉट वेल्थ के नाम से जारी रिपोर्ट में ऑक्सफैम ने ये उजागर किया है कि वैश्विक अर्थव्यवस्था ने कैसे धनाढ्यों के समूहों को, यानी अमीरों के समूहों को अकूत संपत्ति प्रदान की, जबकि लाखों करोड़ों लोग गरीबी रेखा से नीचे होने के कारण सरकारी योजनाओं के सहारे जीने का संघर्ष कर रहे हैं। हैरानी की बात नहीं कि इंडिया मीन्स बिजनेस का नारा बुलंद करते हुए मोदी जी दावोस में अपने साथ जो व्यापारिक प्रतिनिधिमंडल ले गए हैं, बहुत बड़ा व्यापारिक प्रतिनिधिमंडल लेके गए हैं जिसमें छह मंत्री भी शामिल हैं, उनमें से ये एक प्रतिशत वाले लोग भी शामिल होंगे। बाकी निन्यानवे प्रतिशत जनता तो अभी भी यही समझ रही है और ये समझ नहीं पा रही है कि उसके देश का मतलब व्यापार कैसे हो गया, यानी इंडिया मीन्स बिजनेस कैसे हो गया। क्या अब हम भारत माता की जय की जगह व्यापार की जय बोलेंगे? तो आज के लिए बस इतना ही। देखते रहिए DBLIVE. नमस्कार।